पिछले साल ओपेनहाइमर ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस में तबाही मचा दी थी, मानो न्यूक्लियर बम गिरा दिया हो। एक पॉलिटिकल और साइंटिफिक बायोग्राफी ने बॉक्स ऑफिस पर करीबन एक बिलियन डॉलर कमाए। यह है एक well directed, well acted biopic की शक्ति। उधर सालों से कोशिश करने के बावजूद Bollywood और पॉलिटिकल बायोपिक्स का रिश्ता कुछ जमा नहीं है। स्पोर्ट्स बायोपिक्स तो सुपर डुपर बना लेते हैं, लेकिन जहां बारी आती है पॉलिटिकल बायोपिक्स की, sub standard writing, poor acting, propaganda peddling pro max movies होती हैं जो बॉक्स ऑफिस में ज्यादातर बॉम्ब ही कर जाती हैं, या फिर पैसा कमाना इनका मेन लक्ष्य होता भी नहीं है। Thalaivi, Sardar, accidental prime minister, Thackeray और प्रधानमंत्री narendra modi.
मेरा गुजरात जल रहा है।
अबे एडिटर, किसने बोला था तुझे ये क्लिप चलाने के लिए? अबे यूएपीए लग जाएगा, बेल तक नहीं मिलेगी। फोकस कर लें आज के मूवी के ऊपर। हाँ, तो Bollywood ने एक बार फिर से कोशिश की है एक पॉलिटिकल बायोग्राफी बनाने की, और main atal hoon से Bollywood की बायोग्राफी बनाने की रेप्यूटेशन भले ही ना सुधरे, लेकिन कोशिश जरूर की गई है और कोशिश अच्छी भी रही है इस बार कि एक पॉलिटिकल फिगर के ऊपर आपने पिक्चर बनाई और वो भी over the top nationalism, over the top religion का सहारा बिना लिए हुए, जैसे कि अक्षय और कंगना की हर मूवी करती है। <laughs> अगर फ्लॉप क्वीन हवा आने दे तो मैं आपको समझाता हूं कि किसे ये मूवी देखनी चाहिए और किसे नहीं। लेकिन पहले कुछ डिस्क्लेमर्स। मैं ये picture first day first show क्यों देखने गया? नहीं, पंद्रह लाख रुपए नहीं मिले। Number one reason, pankaj tripathi। ए, एक ही दिल है यार, कितनी बार जीतोगे हैं? घुस के एक्टिंग करता है ये बंदा। इस पिक्चर को फिर से अपने कंधों पर लिया है pankaj tripathi ने। पिछले साल ओ माय गॉड टू में आग लगा दी थी और इस साल तो भाई साहब जनवरी में ही चालू।
शाबाश बेटा।
Number two reason, Vinod Bhanushali. इस बंदे ने पिछले साल सिर्फ एक बंदा काफी है, याद है आपने? अगर आपने नहीं देखे तो देख लीजिएगा। One of the best works of Manoj Bajpayee, और एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक पर भी इन्होंने बनाई फिल्म, तो देखना तो बनता है कि pankaj tripathi के साथ ये क्या जादू बनाते हैं। तीसरा कारण, main atal hoon को डायरेक्ट किया है रवि जाधव ने। National film award for best feature film in Marathi मिला हुआ है। दिग्गज माने जाते हैं मराठी सिनेमा के, और मराठी सिनेमा कितनी प्रोग्रेसिव है और कितनी स्लिक है बताने की जरूरत नहीं है। हो सकता है कि Bollywood का भी कुछ भला हो जाए इनके डायरेक्शन से। चौथा रीजन, बहुत सारी शूटिंग इस पिक्चर की मेरे स्कूल लमार्टनिया फॉर बॉयज लखनऊ में हुआ है, <laughs> तो देखना तो बनता है। बाय the way, ये वही स्कूल है जहां सनी पाजी ने शूटिंग की थी, गदर की हैंड पंप वहीं उखाड़ा था। और नंबर पांच रीजन, वाजपेयी की जिंदगी और बीजेपी का इतिहास आपस में जुड़ा हुआ है। बहुत ही दिलचस्प पॉलिटिक्स है ये।
और वाजपेयी को शायद आज के डेट में बीजेपी में कोई पूछे ना पूछे, लेकिन अगर आपको जनसंघ और बीजेपी के इतिहास को समझना है, आज के पॉलिटिक्स का बैकग्राउंड देखना है, तो वाजपेयी की जीवनी समझना जरूरी है। इसमें कोई डाउट नहीं है कि main atal hoon बायोग्राफी कम हैगियोग्राफी ज्यादा है। देखिए, एक बायोग्राफी किसी शख्स के पब्लिक और प्राइवेट लाइफ की तह तक जाती है, उनकी सोच कैसे बनती है, कैसे बदलती है, उसे समझने की कोशिश करता है, उनके अच्छे और बुरे, जी हां, अच्छे और बुरे साइड को दर्शाया जाता है। बायोग्राफी में कई बार नए तथ्य भी सामने आते हैं रिसर्च के दौरान, लेकिन इस मूवी में ऐसा कुछ नहीं होता है। main atal hoon बस इतिहास का एक पार्ट है। मान लीजिए आप एक क्लासरूम में बैठे हैं जहां वाजपेयी की जिंदगी का ए टू जेड समरी आपको दे दिया जाएगा। गोडसे के हाथ बापू की मृत्यु से लेकर चाइना का हमला 1962, war with Pakistan 1965, emergency 1975, finally ending in 1999 Kargil, सब कुछ समाने की कोशिश की गई है इस मूवी के अंदर। और इसीलिए यहां इज द फेटल फ्लॉ, यही मूवी फिसल जाती है, क्योंकि एक सेंट्रल पॉइंट पर मूवी केंद्रित नहीं हो पाती है, कोई क्लाइमैक्स नहीं है, कोई सोल एक थोड़ा सा मिसिंग है इस मूवी में, एक टाइमलाइन बनकर रह जाती है main atal hoon, और अचानक खत्म भी हो जाती है। और तो और वाजपेयी के कुछ मुख्य पॉलिटिकल एंड पर्सनल मोमेंट्स को या तो इग्नोर कर दिया जाता है या तो एक्सप्लोर ही नहीं कर दिया जाता है, क्योंकि यह बायोग्राफी नहीं, श्रद्धांजलि डॉक्यूमेंट्री थोड़ी सी ज्यादा है। लेकिन तब भी, तब भी पिक्चर कुछ रिसेंट ईयर्स में रिलीज की गई पॉलिटिकल बायोग्राफी से मीलों आगे है। अच्छा, अच्छे से शुरुआत करते हैं, आपको यह पिक्चर क्यों देखनी चाहिए। आज के डेट में जब कांग्रेस और बीजेपी की तुलना होती है तो आइडियोलॉजी छोड़ दीजिए साइड में, सबसे बड़ा कॉन्ट्रास्ट क्या आता है दोनों पार्टीज के बीच में, उनकी फंक्शनिंग में। कांग्रेस कंफ्यूज्ड है, लेजी है, लैक ऑफ कम्युनिकेशन बोला जाता है, लॉट्स ऑफ इनफाइटिंग, जबकि बीजेपी दिखी, दिखती है चौकस, स्विफ्ट टू मूव और इलेक्शंस जीतने की कभी ना मिटने वाली भूख। वाजपेयी की जिंदगी और संघ का इतिहास जब आप इस पिक्चर में देखेंगे तब आपको समझ में आएगा इस भूख के पीछे लॉजिक क्या है। दशकों तक इतना प्रयास करने के बावजूद इनके हाथ सिर्फ निराशा ही लगती है। उनकी पॉलिटिकल क्लाउड कांग्रेस के सामने दशकों तक बस एक बौने स्टेचर में ही रह जाती है। मूवी में यह अच्छे से दर्शाया गया है। वाजपेयी एक शिक्षित परिवार से तो आते हैं, लेकिन पैसों की हमेशा कमी रहती है उनके फैमिली में। इसके बावजूद बहुत कठिन परिस्थितियों में उन्होंने आरएसएस के लिए काम किया। वाजपेयी जब फाइनली प्रधानमंत्री बनते हैं तो मीडिया को खूब प्यार से हैंडल करते हैं, डरा धमका के नहीं, प्यार से हैंडल करते हैं। मीडिया वो खुद समझते हैं अपने आप, क्योंकि वो अपने टाइम पर संपादक रह चुके हैं, तो मीडिया कैसे काम करती है, उसका पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस क्या है, खूब समझते थे वाजपेयी। यह भी दिखाया गया है। जैसे आज विपक्ष को कुचला जा रहा है, एक टाइम था जब जनसंघ को भी कुचला जाता था। संघ का यह भी मानना है कि उनके सीनियर लीडर्स श्यामा प्रसाद मुखर्जी और दीनदयाल उपाध्याय की जो अचानक मौत हुई थी वो कोई हार्ट अटैक या कोई हादसे की वजह से नहीं हुई थी, बल्कि सरकार की कोई चाल थी। अब आरोप में कितना सच है, कितना पॉलिटिक्स है, यह तो नहीं मालूम, लेकिन इस हिस्टोरिकल क्वेश्चन को भी दर्शाया गया है।
वाजपेयी पब्लिक स्पीकिंग के महारथी थे, कम से कम इस पर तो कोई डिबेट नहीं है। यह एस्पेक्ट pankaj tripathi ने खूब अच्छी तरीके से अपने कैरेक्टर में ढाला है। और यह भी देखने को मिला कि कैसे चार मेंबर की ही सही एक पार्टी हो, लेकिन वाजपेयी किसी से भी लोहा लेने से डरते नहीं थे संसद में, चाहे वो नेहरू हो, चाहे वो इंदिरा गांधी हो। आज के डेट में आउटस्पोकन एमपी को लोकसभा से या तो सस्पेंड कर दिया जाएगा, तो एक्सपेल कर दिया जाएगा, या तो यूएपीए लगा दिया जाएगा। आज के डेट में आप सोच सकते हो कोई चार एमपी वाले पार्टी प्रधानमंत्री से लोहा लेने का सोच भी सकते हो। वो तो एक अलग ही दौर था जब वाजपेयी और नेहरू पार्लियामेंट में झगड़ते और नेहरू उन्हें प्राइवेट में कहते वेल डन। उनकी ऑरेटरी देखकर नेहरू कहते एक दिन यह atal प्रधानमंत्री बनेगा। ये पक्ष विपक्ष एक जगह और सम्मान एक जगह। देखिए फॉर एग्जांपल जब चाइना ने धावा बोला 1962 में, वाजपेयी ने नेहरू के चीथड़े उड़ा दिए पार्लियामेंट में, लेकिन नेहरू के देहांत के बाद श्रद्धांजलि भी दी। और जब वाजपेयी खुद प्रधानमंत्री बने तो नेहरू के पोर्ट्रेट को सम्मान और स्थान दोनों दिया गया। ये सारी जो हिस्टोरिकल टिडबिट्स हैं, जो फैक्ट्स हैं, इनको पिक्चर में अच्छे से दर्शाया गया है। वाजपेयी की जिंदगी बहुत दिलचस्प थी और उनके लंबे पॉलिटिकल करियर को एक मूवी में ढालना भी मुश्किल है, यह भी फैक्ट है। इसीलिए अगर आपको आरएसएस, संघ, बीजेपी के इतिहास को और गहराई से समझना है, उसमें अगर आपको रुचि है और आज के पॉलिटिकल बैकग्राउंड को अगर समझना है तो वाजपेयी के बारे में आपको थोड़ा और पढ़ना बहुत जरूरी है। मैं स्टार्टिंग पॉइंट आपको दे देता हूं, अब आपको कितनी गहराई में जाइए वो आप खुद ही देख लीजिएगा। आप Kukufm पर जाकर युग पुरुष atal से शुरुआत कर सकते हैं। सिंपल भाषा में, हिंदी में आप इस ऑडियो बुक को सुन सकते हैं अपने टाइम पर, जब भी आपको थोड़ा सा टाइम मिले। और यही नहीं, अगर आप Kukufm पर जाओगे तो geopolitics, knowledge based books, biographies, आपको बहुत सारे कैटेगरीज में दस हजार से ज्यादा ऑडियो बुक टाइटल्स मिलेंगी। मैं खुद सेल्फ हेल्प, स्ट्रेस मैनेजमेंट और पर्सनल फाइनेंस की बुक्स Kukufm पर प-, प-, पढ़ नहीं, सुन रहा हूं। दस हजार ऑडियो टाइटल्स हैं। और अगर आप नीचे दिए गए कूपन कोड का इस्तेमाल करते हैं तो first month of Kuku FM is at a fifty percent discount, यानी फोर्टी नाइन रुपीज में दस हजार ऑडियो टाइटल्स आपको मिल जाएंगे instead of ninety nine rupees for the first month. Simple code है DB50, इस्तेमाल करिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे है। चलिए अब नेगेटिव्स पे आते हैं। मैं atal hoon. अब देखिए, मैं इस बात पर भी atal hoon कि मेरा बायस है इस मूवी के लिए, और कुछ नहीं तो pankaj tripathi की एक्टिंग की वजह से ना आपके पैसे तो कम से कम वसूल हो जाएंगे, वो बर्बाद नहीं होंगे। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि मूवी में कोई फ्लॉज नहीं है, मूवी परफेक्ट है। ठीक है, पूरी कहानी वाजपेयी की नहीं बता सकते हो, लेकिन जितनी बताई उसको व्हाइट वॉश क्यों कर रहे हो? वाजपेयी की पर्सनल लाइफ बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड थी और उस टाइम पे तो खैर ट्विटर पर ट्रोलिंग नहीं होती, नहीं तो उनके लिव इन रिलेशनशिप के बारे में रोज चर्चे होते।
वाजपेयी संघ से जुड़े होने के बावजूद इतनी कॉम्प्लिकेटेड पर्सनल रिलेशनशिप क्यों रखते हैं? उसका अंजाम क्या होता है, इसके बारे में संघ क्या सोचती है, इसका कोई पक्ष विपक्ष क्या होता है, इसके बारे में हमें कुछ नहीं पता चलता है, बस टच एंड गो कर दिया जाता है। वाजपेयी को बाय the way भांग के लड्डू, वो उनको बहुत शौक था उसका, उसका सेवन वो रेगुलरली करते थे, लेकिन इसका कोई भी जिक्र आपको नहीं मिलेगा। क्यों? बायोग्राफी नहीं है ना, श्रद्धांजलि है, ऐसी बातें <gasps> थोड़ी ना करते हैं। वाजपेयी के आरएसएस के साथ संबंध कैसे थे? कॉम्प्लिकेटेड तो जरूर थे, और अंत में कौन जीतता है इस टॉपिक को शायद इग्नोर करना ही बेस्ट समझा निर्माताओं ने, नहीं तो हैशटैग बॉयकॉट हो जाता। इमरजेंसी के बाद जनसंघ पावर में आती है, वाजपेयी एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर बनते हैं, लेकिन जनसंघ की सरकार गिरती कैसे है बताते ही नहीं है। बीजेपी पार्टी बनती कैसे है, उसके बाद लड़खड़ाती कैसे है, कोई मेंशन नहीं। और जब बीजेपी को मुद्दा मिलता है तो कैसे atal मॉडरेट फेस बन जाते हैं और आडवाणी जी रथ लेकर निकल जाते हैं, इस पर भी एक कॉम्प्लिकेटेड डायनेमिक था जिसकी परछाई आज तक हमें दिखती है, लेकिन शायद सेंसिटिव मुद्दा था, इसे भी इग्नोर कर दिया गया। बाबरी मस्जिद डेमोलिशन के बारे में बात हुई, राम मंदिर के बारे में बात हुई, लेकिन वाजपेयी का हाथ कितना था बाबरी मस्जिद डेमोलिशन में, इसके बारे में भी कोई बात नहीं होती है। और सबसे बड़ी चूक, main atal hoon 1999 कारगिल वॉर में जब हमने पाकिस्तान को धूल चटाई, वहीं जाकर सडनली खत्म हो जाता है। ऐसा लगा कि कारगिल युद्ध खत्म हुआ, डायरेक्टर ने सडनली बोला कट, बस हो गया, पैसा खत्म, बजट खत्म, समय खत्म हो गया, पिक्चर बहुत लंबी बन रही है। तो गोधरा, राजधर्म वाला speech, parliament attack, operation Parakram, IC 814 hijacking, ये मूवी में है ही नहीं, गायब। मैं तो बोलूंगा पार्ट टू की जगह है। मुझे भी तो जानना है कि 2004 के शॉक डिफीट के बाद वाजपेयी के आखिरी दिन कैसे बीते, पार्टी में जो उनके बाद जो परिवर्तन आया उसके बारे में उन्होंने क्या, उनकी क्या सोच थी, अंत तक एल के आडवाणी उनके इतने दशकों के साथी, उनके साथ उनके संबंध कैसे थे अंत तक। अगर कुछ नया थोड़ा सा इस मूवी में मालूम होता तो और मजा आता। तो जिन्होंने रेगुलरली न्यूज फॉलो किया है शायद उनके लिए कुछ नया जरूर नहीं है, लेकिन अगर आपने वाजपेयी की हिस्ट्री नहीं पढ़ी है कभी तो जरूर देखिएगा इस पिक्चर को। फाइनली main atal hoon के निर्माताओं का कहना है कि इस मूवी में कोई पॉलिटिकल एजेंडा नहीं है, लेकिन फिर सेंसर बोर्ड और बॉयकॉट माफिया से बचना भी तो है। इसीलिए कांग्रेस को हर समय दोषी, इंदिरा गांधी को तो लाल लाइट में विलेन दिखाया गया है, एकदम क्लोजअप सर्किट, और धर्म और राष्ट्रवाद का हल्के से इस्तेमाल किया गया है, नथिंग ऑन your face, लेकिन हल्के से जरूर इस्तेमाल किया गया है। लेकिन कास्टिंग के लिए तो फिल्मफेयर अभी ले लो भाई साहब, pankaj tripathi एज वाजपेयी। मैं सोच रहा हूं पिछले 12 घंटे से और कौन ऐसा एक्टर हो सकता था जो ये रोल अदा कर सकता था, मेरे माइंड में अभी तक सेकंड ऑप्शन तक नहीं आ रहा है। बाकी सब भी Murli Manohar Joshi, Sushma Swaraj, L K Advani, perfect casting, brilliant getup.
बस एपीजे कलाम को जोकर क्यों बना दिया ये समझ में नहीं आया, बट एनीवेज, main atal hoon को अगर आप इनकम्प्लीट मानोगे भी तब भी इट इज वेल मेड, ये आपको इंपैक्ट जरूर करेगा। एग्जांपल देता हूं, पिक्चर जैसे ही खत्म होता है, क्रेडिट जैसे रोल होते हैं, क्या करते हैं लोग, उठ के चले जाते हैं, हाँ? लेकिन यहां क्रेडिट्स के साथ साथ वाजपेयी जी के ओरिजिनल फोटोज और उनकी आवाज में उनकी पोएट्री प्ले करी जाती है as the credits are rolling. पूरा क्रेडिट रोल खत्म हो जाता है, लाइट्स ऑन हो जाती है हॉल में, एक बंदा हिलता नहीं है अपने सीट से। कुछ तो जादू किया है प्रोड्यूसर, डायरेक्टर और pankaj tripathi ने ऑडियंस के ऊपर। Thanks to Kuku FM for making this review possible. थोड़ा सा और पढ़ भी लीजिएगा वाजपेयी के बारे में, और बायोग्राफीज आपको कुकू एफएम पे मिलेंगी। 50% off on Kuku FM's first month of subscription, यानी 10,000 titles for rupees 49 instead of rupees 99. Code is DB50. Thanks for watching. More episodes coming up.